हलो दोस्तों नमस्कार आज मैं लेके आए हूँ C8 का किट और यह C8 का वो किट है जो HF नाम से आ रहा है फ्लिपकार्ड के उपर जो HF नाम से C8 का जो किट आ रहा है यह वो किट है और इसकी प्राइज भी है यह बहुत कम है तो इससे पहले मैंने C8 का एक क्रिकेट के अन्बोक्सिंग कर रखी है जो चेनल के उपर आप देख सकते हो लेकिन उसकी जो प्राइज थी वो ज्यादा थी पूरा सामान जो है यह हमने बार निकालिया है तो मैं एक एक चीज की बात करता हूं कि इसमें क्या कैसा सामान है यह पूरे प्रोडक्ट की बात कर लेता हूं तो सबसे पहले बैग की बात करूं तो बैग देखिए यह सीएट का जैसे आपको सामने लोगो दिख रहा है अला है बैग की क्वालिटी तो जो पहले मैंने अन्बॉक्स किया था वही क्वालिटी इसकी है और सामने यह जो इक पॉकेट दे रखा है यहां सामने यहां भी अपने कोई शामान वगर डालना हो डाल सकते हैं इधर भी दे रखा है बोटल वगर लगानी हो और इधर से जो बैट का भी आपको मैंने इसमें से निकालाई है और यह है पीछे तो देखिए बैक की बात कर देखिए रहा होगा यहां से थोड़ा सा ब्लैक लग रहा है मिरको और हलांकि इंग्लिस विलो लिखा हुआ है पर यह किसी भी कंडिशन में इंग्लिस विलो लगता नहीं है कहीं से भी इसका भी क्या था उसकी ग्रेंस अलग से दिख रहे थे पर यह तो फोड़ी लकडी यह लग रही है तो इसकी ग्रेंस उसक है कि यह कैसा हुगा और इसमें उसम्हे कर रहे हैं मां कर तो हैं है और देखे और बैट यह पैटिogo और देख देख लेते हैं यह पैड से तो पैड भी ठीक हैं पहले जो पैड थे लगबग वैसे ही पैड है यह जो पहले एंबॉक्स मैंने जो उस ताइम मंगवाए था उसके जैसे ही यह पैड है और यह पैड भी वही पैड है सेंसे पैड है पैड की बात करों तो पैड ठीक है और यह देखिए अलबो और थाई पैड दोनों ही देख लेते हैं थाई गाड और अलबो गाड जो है यह जो एलबो गाड है एलबो गाड की भी क्वालिटी बढ़िया है अब थाई पैड ओवर देख लेते हैं थाई पैड में कुछ अलग है क्या या लगबग जो सैम मैटरिल के बने होते हैं दोनों और सैम क्वालिटी सैम डिजाइन में ही रहते हैं लगबग तो यह देखि जिस्स सटाय, इससे होती है, उसके अनुऌसारी एड़्यस्ट हो जाते है अपने इसको बढ़ा करके या एक राउंड ओर लेकर की डिलेश्ट कर सकते हैं, चलो यह हो गी अपने अपने इसके वात की साइज यह जो है चार नंबर की साइज है तो कंपनी जो कहती है आठ से दस साल का लड़का इसके लिए कहती है अब मैं तो बड़ा हूँ तो यह बच्चा यह पैन के दिखाएगा आपको एक बार इसके हाथ के अनुसार देख लिए इसके अनुसार जो तो इसके अनुसार यह सएज ठीक आरे इस सब्सक्राइछ वो गया इसके अलामा यह अप डोगार्ड हो गया एप डुुकाँ ठीक कालइटइ रहा है तो इसके अंदर ना तो सइब जो आई है ये बॉल भी टू पिसस के अंदर लेदर बॉल है और इसके उपर जो है ये कलब का इसे लिखा हुआ है तो ये भी लेदर बॉल है तो क्याईज देख लिए पूरा जो प्रोड़क्ट है वह मैंने आपको दिखा दिया है और यह प्रोड़क्ट जैसा है वैसा मैंने आपको दिखाया यह आपने सारी चीज़ आपको देख लिए अब मेरा व्यूस में आपको बताता हूं कि मुझे यह प्रोड़क्ट कैसा लगा देखिए तो इस पास्ट है कि वह औरिजिनल जो सी एट है उसके साथ यदि सी एट को आप अगर तुलना करोगे तो वह तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसमें अलग अलग है से हेलमेट को इन्होंने अलग है लिया है ना कि वह सी एट वाला है नहीं है तो वह चीज़े छोड़ दीजिए लेकिन यदि आप तीन इस प्राइज के इसाप से बात करो त लेकिन ये लिध रहे हैं कि इसकी जो वास्ता में देखो किता अंतर है यहां यह दूसरा क्लर है यह दूसरा ना इसमें ग्रेंट दिख रहे है तो इतना बढ़िया मुझे यह बेट जो है यह लगा नहीं है तो हालंकि अगर मैं बात करों की वह जो पहले मैंने C8 का मंगव तो उस बैट में वास्ता में फरक है उस बैट में वह भी मचानल नमबर यह था उसका वीडियो आप देख लेना मैं लिंक में एंड इसकिन में उसका दे दूँगा मैं वह भी जुरूर देखना आप है आपको खुद को पाद चल जाएगा कि उस मेरे क्वालिटी में कितना अ होंगा कि आप जो मंगवाओगे उसके अंदर बैट यहीं आएगा क्यों हो सकता है कई बार जो है किट के अंदर बैट में प्रोडक्ट के कई प्रोडक्ट में ऐसे हो भी जाता है तो हो सकता है कि मेरे वाले केस में ऐसा हुआ हो आप जो मंगवाओ उसमें बढ़िया है तो गाइस कैसा लगा यह वीडियो आपको कैसी लगी एंबॉक्सिंग आपको यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं एक ने वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई बाई